तो मेरे पहले दोस्तों कैसा हो सभी आपका बहुत बहुत स्वागत है में टूब चैनल पर तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप जिश्व पंद का फेज कैसे क्रिएट कर सकते हैं WC3 में तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले आपको अप कर लेना है तो इससे चूज कर लेते हैं और यहां पर डाल देते हैं रिश्व और आई एस एच यह देखिया गया और इनका जर्शी नंबर है 47 तो अब हम लोग कुस्टमाइज कर लेते रिश्व को तो आपको बता देते हैं आपको देखते पहले आप पर यह सब चीज हट चीज़ा शूट करेगा नंबर थीए फोर आइ ठींक थीज़ादा शूट कर रहा है ठोड़ा सही ए और उसके बाद हैर स्टाइल को भी चीज़ा पर लेक कर देते हैं उसके बाद है स्टाइल आपको बताएंगे लिए इस्टाइल जो रखते हैं वो इसमें नहीं गयी है तो हम इस में जो है रखता है है नहीं पेनाएंगे जो ड्रोशब को यह श्टाइल रखते है जो हम लोगी हेस्टाइल मुलूझ है ऽुलुथ पांज चलेगा हम से हेस्टाइल क्या है उसका मल Lor Lинг थी scrip लग रही है तोड़ी गहरी वाली भी अड़ो रखते हैं देख लेते हैं ये भी नहीं ये हाँ ये कुछ-कुछ कर दिते हैं उसके बाद कैप इन्हें पहना दिंगे कैप अपने बज़े कोई भी चूज कर लिएगा कैप ही चूज कर दिएगा कि रिषब कैप ही लगाते जाज़ा अगपने देखा होगा तो यह देखिए तो आप फोर्स नमबर से वन स्वरी से केंड से फिफ्ट तक कोई कुछ कर सकते हैं जी अप लगाना चाहिए लगा सकते हैं जे लग रहे हैं ओ कर ooh आप देख सकते हैं जैसा कि लगवा लगवा मैच कर रहे हैं आप देखिए और कमेट करके जोरू बताइए कि आपको रिशापन कैसे लग रहे हैं हमारे सबसे तो बिल्कुल मैच कर चुके हैं एक बात चेहरा देख लेते हैं सायद कुछ ज्यादा और अट्रैक्टिव बन ज जाएंगे आपको बता देती जुबारक कि आप इस तब को थी नमबर चूज करना है यह शाल आप कोई भी रखे कुछ किसमें दी नहीं गई है कोई भी रखते हैं और बेर्ड में आपको चूज करना है फोर नमबर और उसके बाद कैप आपको कोई भी चूज कर सकते है दोस्तों आप बताइए का आपको रिशापन कैसे लग रहे हैं तो दोस्तों आपको जिस भी प्लेयर का फेस बहाँ चाहते हैं ड़ी स्थ्री में आप मुझे कमेंट करके बताएए का मैं आपको मिलूँगा अपनी जल्दी नहीं वीडियो में तब तब यह जाएं बंदे म